तो दोस्तों आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि एक हैवी साइज़ का thread plug gauge. तो यहाँ पर ये जो thread plug gauge आप यहाँ पे देख रहे हैं, काफ़ी बड़ा साइज़ का thread plug gauge है। और इस thread plug gauge का जो साइज़ है वो दोस्तों वो एम चौंसठ इंटू सिक्स का जो है वो thread plug gauge है ये। तो इसका जो पिच है दोस्तों वो सिक्स एम एम का जो है वो पिच है और ये मेट्रिक थ्रेड का जो है वो thread plug gauge है। तो ये एक साइड गो और एक साइड जो है वो नो गो वाला जो है वो thread plug gauge है। तो यहाँ पर जो ये thread plug gauge है काफ़ी वज़न है इसके अंदर। आप देखोगे यहाँ पर ये एक डंबल के आकार का जो है वो दिखाई दे रहा है। इसका जो वेट है लगभग जो है वो टू के जी के आसपास जो है वो इसका वेट है। तो इस प्रकार का जो thread plug gauge है वो कहाँ पर यूज़ होता है, अभी मैं आपको एक कंपोनेंट दिखाऊंगा जिस कंपोनेंट के अंदर जो है वो इसका इस्तेमाल जो है वो करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग यहाँ पे एक कंपोनेंट देख रहे हो, तो ये एक कंपोनेंट है, इसके अंदर जो है वो M sixty four into six का जो है वो थ्रेड कटा हुआ है। और इस थ्रेड को नापने के लिए यहाँ पर जो आप thread plug gauge देख रहे हैं, तो इस thread plug gauge का जो है वो यूज़ होगा। तो यहाँ पर आप देखिए कि बिल, बिल्कुल कितना अच्छे स्मूथ तरीके से जो है ये thread plug gauge आराम से जो है वो थ्रेड को मेज़र कर रहा है। तो ये जो thread plug gauge है दोस्तों काफ़ी जो है वो हैवी पार्ट के अंदर जो है वो यूज़ किया जा रहा है। तो नीचे जिस पार्ट के अंदर मैंने इसको लगाया है उस पार्ट का भी जो वेट है लगभग दो से ढाई किलो के आसपास का जो है वो वेट है। तो ये जो thread plug gauge है काफ़ी हैवी है और मेट्रिक थ्रेड का जो है वो ये thread plug gauge यहाँ पे आप देख रहे हो। तो बड़े-बड़े जो पार्ट्स होते हैं उनको भी जो है वो बड़े-बड़े थ्रेड जिनके अंदर बनाए जाते हैं उनको भी thread plug gauge के द्वारा जो है वो मापा जाता है। तो यहाँ पर आप देखिए कि कितना बड़े साइज़ का जो है ये thread plug gauge है। और internal thread को मापने के लिए thread plug gauge ही जो है एक माध्यम होता है जिसके द्वारा जो है वो पार्ट अच्छे तरीके से थ्रेड को चेक किया जा सकता है। यहाँ पर देखिए कितना हैवी पार्ट है और ये अंदर से यहाँ पर आप थ्रेड देख सकते हैं। तो ऊपर से ये हेक्सागोन टाइप का बना हुआ है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसे ही यूनिक वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.